Hello everyone, welcome to today's live trading session. So आज है 28th of September 2021 और हम डॉलर में ट्रेड करने जा रहे हैं। मेरा मकसद डॉलर बाय करना है, उसको लॉन्ग करना है, क्योंकि जैसे कि देख पा रहे हैं हम चार्ट में कि डॉलर जो है ये basically this is a 5 minutes multi day chart, intraday, it is intraday chart, जो 5 मिनट्स का चार्ट है मल्टी डेज का। तो पिछले 2-3 हफ्ते से डॉलर जो है वो साइडवेज ट्रेंड में है। जैसे कि as we can see in the chart, in the first week of September dollar ने अपसाइड लिया था और उसके बाद पिछले 2-3 हफ्ते से ये जो है वो साइडवेज है। So I expect this rally to continue which started in the first week of September. अभी मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा, ये जो रैली है फर्स्ट वीक ऑफ सितंबर तक ये रैली था, अब उसके बाद 2-3 हफ्ते से साइडवेज है। ये कंटिन्यू होना चाहिए, this is my expectation. अभी वो आज होगा कि कल होगा मुझे पता नहीं, पर मोस्ट प्रॉब्ली ये आज होना चाहिए, क्योंकि कल 27 ऑफ सितंबर को रैली आया था। जैसे कि हम देख पा रहे हैं, यहाँ पे मैं पॉइंटर लेके जा रहा हूँ, ये 27 ऑफ सितंबर का चार्ट है। ये जो साइडवेज है मूवमेंट है, ये अपसाइड पे ब्रेक होना चाहिए, एक नया फ्रेश हाई लगना चाहिए, क्योंकि change is the only constant. अगर change is the only constant then जो करंट रैली, करंट ट्रेंड है, साइडवेज ट्रेंड, ये जो है वो either it is should be down trend now और अप ट्रेंड now. तो मेरे ख्याल से अप ट्रेंड होना चाहिए। So I want to ride the up trend. जितना जल्दी हम लोग बाय कर पाएंगे इस यहाँ पे, उतना हमें जो है वो प्रॉफिट ज़्यादा मिलेगा, नहीं तो लेट हो जाएगा। तो इसके लिए हम अभी 10 क्वांटिटी लेंगे करंट प्राइस पे। मुझे लगता है कि मुझे वेट कर सकता हूँ, पर मुझे वेट नहीं करना है, क्योंकि जो भी है बाय करना है। मे बी थोड़ा सा करेक्शन आ सकता है करंट लेवल पे, क्योंकि कल अब एक रैली आया था डॉलर में, तो हम बाय करेंगे। और अभी तक जो ट्रेंड है वो कंफर्म नहीं हुआ है कि अप ट्रेंड है, अभी तक market को नहीं समझा है। तो 10 क्वांटिटी हम लोग बाय करेंगे। अभी तक पेंडिंग बता रहा है ऑर्डर बुक। हम लोगों ने 74.6 के 74 रुपीज़ 6 पैसे के आसपास ऑर्डर डाला है।
जो करंट market प्राइस है एंड हाईएस्ट लेवल है। अभी तो मॉर्निंग हुआ है, 9:30 के आसपास बजे है, मॉर्निंग ऑफ 28 सितंबर 2021, अभी तक पेंडिंग है। तो हम लोगों ने ये 9:30 के आसपास ऑर्डर डाला है, देखते हैं। Okay, traded. सो 10 क्वांटिटी मतलब 10 lots of USD INR future, मतलब 10,000 क्वांटिटी, 10,000 US dollars मैंने बाय किया है। अभी भी आप देख सकते हो कि पाउंड छोड़ के यूरो, जापानीज येन, तीनों करेंसी और इवन और सॉरी पाउंड एंड डॉलर छोड़ के euro and Japanese yen, JPY INR and euro INR दोनों भी डाउन ट्रेंड में, लाल में चल रहे हैं, मतलब रेड में, रेड जोन में है। Only dollar and pound, British pound GBP INR और all are in up trend in green today. So मैं दो क्वांटिटी और लूँगा, थोड़ा सा नीचे आ गया है। ओके, सो मैंने और दो क्वांटिटी लिया तो टोटल 12 लॉट्स या 12,000 डॉलर्स मैंने बाय किया है सो फार। डॉलर थोड़ा नीचे आ गया है और मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाया, पर मैंने जो दो लॉट्स लिया था इसके बाद 10 लेने के बाद वो मैंने बेच दिया और अभी मैंने 73 रुपीज़ 96 5 के आसपास और डॉलर लिया है 10,000। सो टोटल $20, 20 लॉट्स, $20,000 मैंने लॉन्ग किया है। हम एवरेज हम लोग का लॉस चल रहा है। ये मेरा ऑर्डर बुक है, ये मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाया। जो मैंने अभी रिसेंटली और 10 लॉट्स लिया ना डॉलर का, USD INR का, जो मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाया और थोड़ा market नीचे आ रहा था तो मैंने सोचा कि जो दो लॉट लिए थे 74 रुपीज़ 5 पैसे के आसपास, मैंने 73 रुपीज़ 97 के आसपास मैंने बेच दिए। सो अभी अगर तो टोटल 20 क्वान्टिटीज़ खड़ी है, हमारा लॉस हो रहा है यहाँ पे MTM पे, we are losing money. पर I am sure कि ये loss making trade profit में कन्वर्ट होगा।
ओके, सो हम लोग ने ऊपर थोड़ा लिया था, करेक्शन आ गया है डॉलर में, पर जो मैंने ग्रीन लाइन प्लॉट किया है ना, मेरे ख्याल से ये ग्रीन लाइन के आसपास डॉलर का सपोर्ट लेना चाहिए, क्योंकि कल ग्रीन लाइन क्रॉस करने के बाद ही 27 सितंबर को आप देख सकते हो रैली आया था। सो और आज करेक्शन आया, वहीं पे डॉलर अभी टिका हुआ है करेक्शन करेक्ट करके। तो मेरे ख्याल से यहाँ से घूमना चाहिए। इसके लिए मैंने नीचे में और क्वांटिटी लिया, पर मैं ये रेकमेंड नहीं करना चाहता कि जब आपका पोजीशन लॉस मेकिंग हो, when you are losing money, you shouldn't average the trade, मतलब you should not. Okay, अभी हम लोग ने 9:30 बजे थोड़ा लिया था क्वांटिटी और 11:30 बजे लॉस में और लिया, और अभी हम लोग देख सकते हैं कि 12 बजे के आसपास हुआ है और 12 बजे में 12 के आसपास, it's around 12 o'clock। और हमारा प्रॉफिट जो है, सॉरी जो डॉलर जो है उसने रिकवर किया है, यू टर्न लिया है यहाँ से। एंड अभी वो एक जो मॉर्निंग का जो लेवल्स था, हमारा बाय प्राइस था, उसके यहाँ पे आया। पर सिंस we हम लोगों ने एवरेज किया था नीचे के साइड पे, तो we are in little bit of profit. इस जो साइडवेज ट्रेंड को वो अब शायद से तोड़ सकता है। अभी आज तोड़ेगा, ऊपर जाएगा कि कल जाएगा मुझे पता नहीं, पर अगर आज ऑलराइट, यहाँ पे हम थोड़ा प्रॉफिट 3,500 का प्रॉफिट हमारा हो रहा है MTM में, which is unrealised gain और MTM। Okay, तो हम और वेट करेंगे। जैसे कि हम देख रहे हैं कि उसका और ऊपर आ गया है, अभी 12:15 बज गया है।
और dollar is now having a sharp rally. तो मेरे ख्याल से कुछ टाइम में मुझे ये डॉलर जो है उसको बेचना चाहिए, सॉरी, क्योंकि ये जो शार्प रैली है ये करेक्शन को जन्म देगी, क्योंकि ये शार्पेस्ट रैली है। Maybe because it came out of the range. जब भी कोई भी चीज़ रेंज के बाहर आती है तो जो भी शॉर्ट सेलर्स रहते हैं वो स्क्वायर ऑफ करने के लिए दौड़ते हैं। तो because when they are making losses on their positions, तो they start squaring off the position. जो भी market प्राइस मिला तो यही हाल उनका हो रहा है। तो इसके लिए but this is the sharpest rally, मतलब इतना ऐसा डॉलर में रैली देखने को इतना नहीं मिलता। अभी हम लोग 12:30 के करीब हुए and yes I think it is time to book profits because ये करेक्शन आएगा इसमें। ये डॉलर है, ये कोई इंडेक्स नहीं है जो ये कंटिन्यू करेगा। डॉलर्स का या करेंसी का मूवमेंट इतना नहीं रहता है यूजुअली, मतलब अगर कोई न्यूज़ वगैरह रहेगा तो it is possible, otherwise ये इतना मूवमेंट, इतना शार्पेस्ट मूवमेंट नहीं रहता है। तो it is wise to book profits. तो हम अभी प्रॉफिट बुक करेंगे। या this is MTM। चलो पूरा का पूरा 20 लॉट्स हम लोग सेल करेंगे। ओके, यस, जो भी market प्राइस है उसमें हम लोग सेल करेंगे। Okay, thank you. We are able to book profits at highest level, it is 74.33। हमारा एवरेज बाय प्राइस था 74 रुपीज़ 2 पैसा एंड हाँ 20 लॉट्स हम लोग ने लिया था। अभी हम लोग 20 लॉट्स बेचा है 12:30 को। सो 9:30 बजे से हम लोग ट्रेड में थे और 12:30 को हम लोग ने पोजीशन पूरा पोजीशन स्क्वायर ऑफ किया है। सो टोटल इन्वेस्टमेंट जो है अराउंड 40,000 का इन्वेस्टमेंट था और उस पर मैंने 6,200 रुपया कमाया। Thank you.